अथ श्रीदुर्गासप्तशती अष्टमोऽध्यायः रक्तबीज वध ध्यानम। ओम अरुणा करुणातंगिताशी धृतपाशाङ्कुशबाणचापहस्ताम् अनिमादिभिरावृतान् मयूखैरहमिटेव विभावये। भवानी मैं अणिमा आदि सिद्धिमयी किरणों से आवृत भवानी का ध्यान करता हूँ। उनके शरीर का रंग लाल है, नेत्रों में करुणा लहरा रही है तथा हाथों में पाश, अंकुश, बाण और धनुष शोभा पाते हैं। ओम ऋषिरुवाच एक चंडे च निहते दैत्ये मुंडे च विनिपातिते बहुलेषु च सैन्येषु क्षयतेषु सुरेश्वरः। दो ततः कोपप्राधीन चेताः शुभः प्रतापवान उद्योगः सर्वसैन्याना दैत्यानामादिदेशः। तीन ऋषि कहते हैं, एक चंड और मुंड नामक दैत्यों के मारे जाने तथा बहुत सी सेना का संहार हो जाने पर दैत्यों के राजा प्रतापी शुंभ के मन में बड़ा क्रोध हुआ और उसने दैत्यों की संपूर्ण सेना को युद्ध के लिए कूच करने की आज्ञा दी। दो तीन अद्य सर्वबलैर्दैत्याः षडशीतिरुदायुधाः कम्बुना चतुर्शीतिनियातु स्वबलैर्वृताः। चार वो बोला, आज उदायुध नाम के छियासी दैत्य सेनापति अपनी सेनाओं के साथ युद्ध के लिए प्रस्थान करें। कंबू नाम वाले दैत्यों के चौरासी सेनानायक अपनी वाहिनी से घिरे हुए यात्रा करें। चार कोटिवीर्यानि पंचाशदसुराणा कुलानि वे शत कुलानि धौराणा निर्गच्छन्तु ममाज्ञया। पाँच पचास कोटिवीर्या कुल के और सौ धौम्र कुल के असुर सेनापति मेरी आज्ञा से सेना सहित कूच करें। पांच काल का दौर्हृद मौर्याः कालकेयास्थासुरा युधाय सज्जा निर्यातु आज्ञया त्वरिता मम। छह कालक मौर्य और कालकेय असुर भी युद्ध के लिए तैयार हो मेरी आज्ञा से तुरंत प्रस्थान करें। छह इत्याज्ञाप्यासुरपतेः शुभो भैरव शासनः निर्जगाम महासैन्य सहस्रैर्बहुभिवृतः। सात भयानक शासन करने वाला असुरराज शुंभ इस प्रकार आज्ञा दे सहस्त्रों बड़ी बड़ी सेनाओं के साथ युद्ध के लिए प्रस्थित हुआ। सात आयात चंडिका वा तत्सैन्यम तिभीषणम ज्यास्वनयः पूर्यामास धरणी गगनांतरम। आठ उसकी अत्यंत भयंकर सेना आती देख चंडिका ने अपने धनुष की टंकार से पृथ्वी और आकाश के बीच का भाग गूंजा दिया। आठ ततः सिंगो महानादमतीव कृत्वान नृप घंटास्वनन तन्नादम्बिका चोपगृह्णयत। नौ राजन। तदनंतर देवी के सिंह ने भी बड़े जोर जोर से दहाड़ना आरंभ किया। फिर अंबिका ने घंटे के शब्द से उस ध्वनि को और भी बढ़ा दिया। नौ धनुर्ज्यासिंह घंटाना नादापुरित दिन्मुखा निनादैर्भीषणयः काली जिज्ञे विस्तारितान्ना। दस धनुष की टंकार, सिंह की दहाड़ और घंटे की ध्वनि से संपूर्ण दिशाएं गूंज उठी। उस भयंकर शब्द से काली ने अपने विकराल मुख को और भी बढ़ा लिया तथा इस प्रकार वे विजयनी हुई। दस तम निनादमुपश्रुत्य दैत्यसैन्यश्चतुर्दिशम देवी सिंहस्था काली सरोषैः परिवारिताः। ग्यारह उस तुमुल नाद को सुनकर दैत्यों की सेनाओं ने चारों ओर से आकर चंडिका देवी, सिंह तथा काली देवी को क्रोधपूर्वक घेर लिया। ग्यारह एतस्मिन्नन्तरे भूप विनाशाय सुरद्विषा भवायामरसिंहानां वीर्यबलान्विता बारह ब्रह्मेशगुह विष्णुना तथेन्द्रस्य च शक्त्या शरीरभ्यो विनिष्क्रम्य तद्रूपैश्चण्डका ययुः। तेरह राजन, इसी बीच में असुरों के विनाश तथा देवताओं के अभ्युदय के लिए ब्रह्मा, शिव, कार्तिकेय, विष्णु तथा इंद्र आदि देवों की शक्तियां, जो अत्यंत पराक्रम और बल से संपन्न थीं, उनके शरीरों से निकलकर उन्हीं के रूप में चंडिका देवी के पास गई। बारह तेरह यस्य देवस्य यद्रूप यथाभूषण वाहना तद्वदेव ही तच्छक्तिर्सुरा योधुमायो। चौदह जिस देवता का जैसा रूप, जैसी वेशभूषा और जैसा वाहन है, ठीक वैसे ही साधनों से संपन्न हो उसकी शक्ति असुरों से युद्ध करने के लिए आई। चौदह हंसयुक्त विमानाग्रे साक्षसूत्रकमण्डलु आयाता ब्रह्मणः शक्तिब्रह्मानी साभिधीयते। पंद्रह सबसे पहले हंसयुक्त विमान पर बैठी हुई अक्षसूत्र और कमंडलू से सुशोभित ब्रह्मा जी की शक्ति उपस्थित हुई, जिसे ब्रह्मानी कहते हैं। पंद्रह माहेश्वरी वृषारूढ़ा त्रिशूलवरधारिणी महाहिवलया प्राप्ता चंद्ररेखा विभूषणा। सोलह महादेव जी की शक्ति वृषभ पर आरूढ़ हो हाथों में श्रेष्ठ त्रिशूल धारण किए महानाग का कनकन पहने मस्तक में चंद्ररेखा से विभूषित हो वहां आ पहुंची। सोलह कौमाई शक्तिहस्ता च मयूरवाहना योधुम्भ्याय दैत्यानंबिका गुहरूपिणी। सत्रह कार्तिकेय जी की शक्तिरूपा जगदम्बिका उन्हीं का रूप धारण किए श्रेष्ठ मयूर पर आरूढ़ हो हाथ में शक्ति लिए दैत्यों से युद्ध करने के लिए आई। सत्रह तथैव वैष्णवी शक्तिर्गरुडोपरि संस्थिता शंखचक्रगदाशंखगहस्ताभ्युपायो। अठारह इसी प्रकार भगवान विष्णु की शक्ति गरुड़ पर विराजमान हो शंख, चक्र, गदा, शार्ङ्ग धनुष तथा खड्ग हाथ में लिए वहां आई। अठारह यज्ञवाराहमतुल रूप या बिभ्रतो हरे शक्तेः साप्यायो तत्र वाराही बिभ्रति तनुम। उन्नीस अनुपम यज्ञवाराह का रूप धारण करने वाले श्रीहरि की जो शक्ति है वह भी वाराह शरीर धारण करके वहां उपस्थित हुई। उन्नीस नारसिंही नरसिंहस्य बिभ्रति सदृशन वपुः प्राप्ता तत् सटाक्षेपक्षिप्तं क्षत्रसन्तिः। बीस नारसिंही शक्ति भी नरसिंह के समान शरीर धारण करके वहां आई। उसकी गर्दन के बालों के झटके से आकाश के तारे बिखरे पड़ते थे। बीस वज्रहस्ता तथैवेन्द्री गजराजपरि स्थिता प्राप्ता सहस्रनयना यथा शक्रस्थई सा। इक्कीस इसी प्रकार इंद्र की शक्ति वज्र हाथ में लिए गजराज ऐरावत पर बैठकर आई। उसके भी सहस्त्र नेत्र थे। इंद्र का।
जैसा रूप है वैसा ही उसका भी थी। इक्कीस ततः परिवृत्ताभिरीशानो देवशक्तिभिः हन्यन्तामसुराः शीघ्रं मम प्रीत्याह चंडिकां बाईस। तदनंतर उन देव शक्तियों से घिरे हुए महादेव जी ने चंडिका से कहा, मेरी प्रसन्नता के लिए तुम शीघ्र ही इन असुरों का संहार करो। बाईस ततो देवी शरीरातु विनिष्क्रांताति भीषणा चंडिका शक्तिरत्युग्रा शिवाष्टनीनादिनी तेईस। तब देवी के शरीर से अत्यंत भयानक और परम उग्र चंडिका शक्ति प्रकट हुई, जो सैकड़ों गीदड़ियों की भांति आवाज करने वाली थी। तेईस साचा धूमजटिलमीशान पराजिता दूत त्वं गच्छ भगवन पार्श्वम शुभ निशुंभयोः चौबीस। उस अपराजिता देवी ने धूमिल जटावाले महादेव जी से कहा, भगवन आप शुंभ निशुंभ के पास दूत बनकर जाइए। चौबीस ब्रूहि शुभ निशुंभ च दानवाउतिगवित ये चान्ये दानवास्तत्र युधाय समुपस्थिताः। पच्चीस और उन अत्यंत गर्वीले दानव शुंभ एवं निशुंभ दोनों से कहिए, साथ ही उनके अतिरिक्त भी जो दानव युद्ध के लिए वहां उपस्थित हों उनको भी यह संदेश दीजिए। पच्चीस रक्त गिरा अट्ठावन यत्स्तत्स्त्वत्रेण चामुंडा संप्रतीच्छति मुखे समुद्गता एस्या रक्तपातान महासुराः उनसठ तांश्चन खादात चामुंडा परपौ तस्य च शोणितं देवी शूलेन वज्रेण बाणैर्सिभिरिष्टिभिः साठ जघान रक्तबीजं तं चामुण्डापीत शोणितं स पपात महीपृष्ठे शस्त्रनसंघसमाहतः इकसठ निरक्तश्च महीपाल रक्तबीजो महासुरः तत्स्ते हर्षं तुं वापुस्त्रिदशा नृप बासठ तेषां मातृगणो जातो ननतसृन्दोधतः ओम तिरसठ। किंतु ज्यों ही वह गिरा त्यों ही चामुंडा ने उसे अपने मुख में ले लिया। रक्त गिरने से काली के मुख में जो महादैत्य उत्पन्न हुए उन्हें भी वह चट कर गई और उसने रक्तबीज का रक्त भी पी लिया। तदनंतर देवी ने रक्तबीज को, जिसका रक्त चामुंडा ने पी लिया था, वज्र, बाण, खड्ग तथा रिश्ती आदि से मार डाला। राजन, इस प्रकार शस्त्रों के समुदाय से आहत एवं रक्तहीन हुआ महादैत्य रक्तबीज पृथ्वी पर गिर पड़ा। नरेश्वर, इससे देवताओं को अनुपम हर्ष की प्राप्ति हुई। उनसठ बासठ और मातृगण उन असुरों के रक्तपान के मद से उद्धत सा होकर नृत्य करने लगा। तिरसठ इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी महात्म्ये रक्तबीजवधो नामाष्टमोऽध्यायः। आठ उवाच एक अर्धश्लोका एक श्लोकार इकसठ एवं तिरसठ एवमादितः पाँच सौ दो। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में रक्तबीज वध नामक आठवां अध्याय पूरा हुआ। आठ।